यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। मुझे पूर्ण विश्वास हो गया है कि महाराष्ट्र सरकार अपने पथ से भटक चुकी है। उसका मुख्य कारण है कि महाराष्ट्र सरकार ने जिस प्रकार से अभी अर्नब गोस्वामी को नोटिस इशू किया है, आ, रिपब्लिक भारत के एडिटर इन चीफ को, वो मुझे लगता है कि, आ, महाराष्ट्र सरकार की अपनी नाकामियों को दर्शाता है। कैसे? सबसे पहले जब अर्नब गोस्वामी ने, आ, वहाँ पालघर का केस उठाया, क्या नहीं उठाया जाना चाहिए था? साधुओं की खुलेआम हत्या हुई, पुलिस वहाँ पर खड़ी हुई थी, पुलिस के सामने हत्याएं हो रही थी, क्या किसी न्यूज़ चैनल को वो न्यूज़ नहीं दिखानी चाहिए थी? सवाल ये आता है कि हिंदुओं की हत्या हुई तो क्या किसी को उस पर वार्ता नहीं करनी चाहिए थी? What was wrong from the Arnab Goswami side? अगर किसी न्यूज़ चैनल ने न्यूज़ बताई है, आप संज्ञान नहीं ले रहे हैं, जिस पर देश ने रिस्पॉन्ड किया, right to know is a fundamental right. मेरा फंडामेंटल राइट है कि मैं जानूं कि मेरे देश में कौन क्या कर रहा है। मेरे देश में साधुओं की हत्या हो रही है तो मेरा राइट है कि मैं जानूं कि साधुओं की हत्या करने वाले कौन लोग हैं और क्या चल रहा है और सरकारें क्या कर रही हैं। आखिर हमने सरकारों को चुना है, सरकार ने हमको नहीं चुना है। पहले पालघर केस में जब इस तरह का मामला चला, या सुशांत सिंह राजपूत केस में जो मामला चला, या कंगना रनावत केस में जो जिस प्रकार से चैनलों ने रिस्पॉन्ड किया, वो, अ, वहाँ की सरकार अब पथ से भटक चुकी है। पहले लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा, विधानसभा के द्वारा नोटिस इशू किया गया, मोशन लाया गया, कंगना रनावत के खिलाफ मोशन लाया गया या अर्नब गोस्वामी के खिलाफ मोशन लाया गया, जबकि वो सरकार को कटघरे में खड़े किए हुए हैं, वो लेजिस्लेशन को नहीं। हम सबको पता होना चाहिए कि लेजिस्लेटिव असेंबली या लेजिस्लेशन और सरकार अलग-अलग होती है। लेजिस्लेशन में जिसकी 50% से ऊपर की वोटिंग होती है या समर्थन होता है वो सरकार बनाता है, लेकिन सरकार लेजिस्लेशन नहीं होती। लेजिस्लेशन से सरकार निकलती है और लेजिस्लेशन सरकार बदल भी सकता है जब उसको मौका मिले तो। नो कॉन्फिडेंस मोशन लाते हैं और उनको गिरा देते हैं। तो अर्नब गोस्वामी अगर किसी की बात कर रहे हैं तो लेजिस्लेटिव असेंबली की तो बात ही नहीं कर रहे हैं, विधानसभा की कोई बात ही नहीं हो रही है। अर्नब जी जो बात कर रहे हैं या जो, जो, जो टाइम्स नाउ बात कर रही है, मिस्टर, मिस कविता जी जो बात कर रही थी, वो बात हो रही है सरकार की, और सरकार का क्रिटिसाइजेशन करना, सरकार की पॉलिसी, सरकार की एक्टिविज्म, सरकार के द्वारा किए गए कामों को सूचना में लाना किसी भी न्यूज़ चैनल का नहीं, हर एक व्यक्ति का कर्तव्य बनता है। तो पहले वो हुआ, सर सुप्रीम कोर्ट चले गए, उससे पहले एक एफआईआर हुई, सुप्रीम कोर्ट वो चले गए सोनिया गांधी वाले मामले में, सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिलीफ दे दिया।
नो कॉन्फ वो आ, मोशन में भी, लेजिस्लेटिव मोशन में भी, प्रिविलेज मोशन में भी सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस इशू कर दिया। उसके बाद फिर वो टीआरपी मामला आ गया। मैंने आपको बताया था टीआरपी मामले में कुछ नहीं होता, क्योंकि ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हुआ किसका। आप केवल एफआईआर लिखकर हूदम मचा सकते हैं, आप उनको बुला सकते हैं, हैरेस कर सकते हैं, बाकी इससे ज़्यादा आप किसी का कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि टीआरपी मामला कोई रेगुलेशन नहीं है, कोई कानून नहीं है और कानूनन कहीं पर भी नहीं लिखा है कि उस पर क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, क्योंकि भारत सरकार ने टीआरपी पर कोई रेगुलेशन नहीं बनाया। जबकि 2001 में मैंने पहले भी बताया था कि जस्टिस चंद्रचूड़ का ही जब वो मुंबई हाई कोर्ट में हुआ करते थे तब उनका जजमेंट था, और उस जजमेंट में भी, उस जजमेंट के होने के बावजूद भारत ने कोई भी टीआरपी मामले को लेकर कोई हमारे यहाँ एजेंसी नहीं है, इसलिए उसमें भी कुछ नहीं हो सकता। जब देखा कि उसमें भी कुछ नहीं हो सकता तो कुछ नहीं मिला तो सेक्शन 107 का नोटिस इशू कर दिया सीआरपीसी में। 106, 107 का नोटिस होता है, आपको याद होगा कि आप बॉन्ड भरिए कि आप गड़बड़ी नहीं फैलाएंगे, बॉन्ड भरिए गड़बड़ी नहीं फैलाएंगे, ये उनसे कहा जाता है जिनके द्वारा वहां पर उधम मचाया जा रहा हो, जो लॉ एंड ऑर्डर बिगाड़ रहे हों, जो कानूनी व्यवस्था बिगाड़ रहे हों, जिनसे दंगे का खतरा हो, और जो लोग कभी ना कभी किसी ना किसी क्रिमिनल एक्ट में इन्वॉल्व रहे हों। अब अर्नब जी को इस तरह का नोटिस सेक्शन 107 का इशू करना कि आप आइए और बॉन्ड भरिए कि आप कोई गड़बड़ी नहीं करेंगे, आप पालघर मामले में कोई गड़बड़ी नहीं करेंगे, <laughs> मैं समझ नहीं पाया कि सरकार की बुद्धि कहाँ चली गई है, सरकार क्या करना चाहती है, सरकार के पास कोई मशीनरी नहीं बची। अब क्या वो एक सौ इक्यावन का चालान करेंगे क्या? वो क्या अब धारा 144 का चालान अर्नब गोस्वामी का करेंगे क्या? क्या वो अब 107 का नोटिस इशू करेंगे? उनके पास कोई हथियार नहीं बचा, उनके पास कोई लीगल मैटर नहीं बचा। तो अब मुझे बिल्कुल पूर्ण विश्वास हो गया है कि महाराष्ट्र की सरकार पथभ्रमित हो चुकी है। जिस प्रकार से वो एक्शन ले रही है, किसी का घर तोड़वाती है तो किसी की छत तोड़वाती है तो किसी का बंगला तोड़वाती है तो किसी को 107 का नोटिस देती है, किस, किसी को लेजिस्लेटिव असेंबली से मोशन पास करवा रही है। उनके पास करने के लिए अब कुछ नहीं बचा है सिवाय ये ड्रामा करने के। मुझे लगता है कि हमारे देश में सरकारें काम करने के लिए बनी हैं, ना कि रिवेंज के लिए। और महाराष्ट्र की सरकार आज की तारीख में रिवेंज की सरकार बन चुकी है और वो लगातार रिवेंजफुल काम करने के लिए अग्रसर होती जा रही है। काम के बजाय वो सारे काम कर रहे हैं जो उनको नहीं करने चाहिए। जो सरकार का कर्तव्य बनता है कि अगर उन पर प्रश्न खड़ा हुआ है तो उन प्रश्नों का जवाब दें। अगर उनकी कार्य पद्धति पर कहीं पर भी एक क्वेश्चन मार्क आया है तो कार्य पद्धति सुधारें। अगर उनकी विधियों पर, उनके चाल चलन पर कोई आ, कोई कोई प्रश्न आया है तो अपना चाल चलन सुधारें, अपनी छवि को सुधारें, ना कि कहने वाले को, निंदा करने वाले को कोठरी में खड़ा कर दें। हमारे यहाँ एक कहावत है, निंदा निंदक नीरे राखिए आंगन खुटी छबाए। ये जैसे योगी जी कहते हैं कि मीडिया का कर्तव्य बनता है कि आप हमें इन्फॉर्म करिए, हम एक्शन लेंगे।
आप हमारे प्रदेश में क्या चल रहा है, what is wrong in my state, आप दिखाइए, हम उस पर एक्शन लेंगे, हम उसको सही करेंगे। और आप देख भी रहे हैं कि चाहे वो कोई भी घटना हो, किसी प्रकार की घटना हो, मीडिया अगर उस पर प्रश्न उठाती है, मीडिया अगर उस पर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करती है, तो योगी सरकार उस पर तत्काल एक्शन लेती है विद इन आवर्स। कभी-कभी तो ऐसा भी हुआ है कि घंटों में ही एक्शन हुआ है। जैसे आपने शिवराज जीवन का मामला देखा होगा, जैसे ही उन पर आ, रिपब्लिक भारत ने एक इंस्टिंग किया और वो सूचना गई, वो चैनल पर बैठे हुए थे शिवराज जीवन और वो कटघरे में खड़े हुए थे, इतने में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाकर उन पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया गया था। तो योगी सरकार अगर कह रही है कि आपके पास अगर कुछ मटेरियल है तो आप दिखाइए, हमारे प्रदेश में गलत है, हम सुधारने के लिए आए हैं, आप हमें क्रिटिसाइज करिए, हम क्रिटिसाइज के लिए तैयार हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि महाराष्ट्र सरकार क्यों नहीं तैयार है। जब मोदी सरकार ये लगातार कहती है कि आपके पास अगर कुछ है तो आप उस पर होमवर्क करिए, आप उस पर क्रिटिसिज्म करिए, आप उसको जाकर एनालाइज करिए, उस पर डेटा निकाल कर लाइए और बोलिए, हम उस पर एक्शन लेंगे। तो मुझे नहीं समझ में आता कि महाराष्ट्र सरकार को अगर कोई कहता है तो वो उस पर अपनी छवि सुधारने के बजाय, अपने काम को सुधारने के बजाय वो उसको निगेटिव वे में क्यों लेते हैं और निगेटिव वे में लेकर क्या उनको लगता है कि जनता के बीच में उनकी छवि सुधर रही है? मुझे लगता है कि वो जनता के बीच में अपनी छवि को बिल्कुल निस्त नाबूद करे दे रहे हैं और वो बाला साहब ठाकरे का अब चेहरा भी मुझे लगता है कि ऐसा कर देंगे कि बाला साहब ठाकरे से भी ऐसा ना हो कि लोग विमुख होने लगें इनके चक्कर में कि ऐसा पूत जना बाला साहब ने कि वो कौन से रास्ते पर चल पड़ा, वो कौन से हिंदुत्व पर चल पड़ा, वो देश के किस रास्ते पर चल पड़ा। मंदिरों में ताले लगाता है, मस्जिदों को खुलवाता है, मंदिरों में के घंटे बंद करवाता है और मस्जिदों में अजान करवाता है। वो दारू के ठेके खुलवाता है लेकिन मंदिरों को नहीं खुलवाता, और वो मुसलमानों का संरक्षण करने के लिए आगे रहता है लेकिन हिंदुओं के पीछे पड़ा रहता है। ऐसा कौन सा बीज बोया गया था जो इस प्रकार के बच्चे पैदा हुए जिन बच्चों ने बाला साहब का ही नाम खराब कर दिया हो। मुझे लगता है कि उद्धव जी को पूरा देश समझाने की कोशिश कर रहा है। वो हिंदुत्व के प्रहरी रहे हैं, वो हिंदू हृदय सम्राट के बेटे हैं, इसलिए उनको भारतवर्ष की चिंता करनी चाहिए, ये स्वाभाविक होना चाहिए था। लेकिन वो जिस रास्ते पर सत्ता के मोह में चल दिए हैं वो रास्ता अब उनको सिर्फ नर्क और गर्त की तरफ ले जा रहा है, जिससे उनका भला नहीं होने वाला है। अब हथियार, अब इस तरह के हथियारों को इस्तेमाल करने का समय नहीं बचा। अब उनको अपनी छवि सुधारनी चाहिए, क्योंकि चुनाव अब आगे पीछे कभी न कभी <clears throat> होंगे ही और आपको जवाब देना ही पड़ेगा। धन्यवाद उद्धव जी।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।